Good evening to all of you. Hello everyone, welcome to Countryside HP exam. Himachal Pradesh TET June 2023 की प्रिपरेशन आप लोग स्टार्ट कर दीजिए, आप लोगों का एग्जाम आने वाला है। इसी के रिगार्डिंग हम लोग एक सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। इस सेशन में हम आप लोगों को डेली एक वीडियो प्रोवाइड करवाए करेंगे। एक दिन आप लोगों को सोशल साइंस, एक दिन इंग्लिश और एक दिन साइकोलॉजी की क्लास मिला करेगी। आप लोग इस सेशन को जरूर ज्वाइन करें। मैं इसमें जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करूंगा वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ये आपके एग्जाम के लिए काफी फेवरेबल होंगे और आपका एग्जाम में आपको सफल होने में काफी मदद करेंगे। हम एक बैच स्टार्ट कर रहे हैं जो टेट जून 2023 के लिए है। आप में से कोई भी स्टूडेंट अगर इस बैच को ज्वाइन करना चाहता है, मेरा WhatsApp number 8350947171 है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच में आप लोगों को कंप्लीट मटेरियल मिलेगा जिसमें कंप्लीट वीडियोस होंगी, हिंदी और इंग्लिश में दोनों लैंग्वेज में आप लोगों की रहेंगी, कंप्लीट नोट्स होंगे, टेस्ट सीरीज होगी, ये सारा कुछ आप लोगों को मिल सकता है। आप मुझे व्हाट्सएप करना। स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। पहला क्वेश्चन जो आप लोगों का है एनवायरमेंटल साइंस का क्वेश्चन है। यहाँ पे जो क्वेश्चन आप लोगों को दिखाया गया है ये आइसोहेलाइन निम्नलिखित में से किसको दर्शाता है या दिखाता है। तो ये एक तरह की एक इमेजिनरी लाइन होती है जो कि ड्रॉ की जाती है कहाँ पे, आप लोगों के मैप्स के ऊपर। तो इसमें हमें किस तरह की इंफॉर्मेशन मिलती है ये हमें इसमें बताना है। क्या ये टेम्परेचर को दिखाता है, आप लोगों के जो दाब होता है प्रेशर उसको दिखाता है, लवणता को दिखाता है या मेगा साधन को दिखाता है। तो आप लोगों ने हमेशा याद रखना जब भी क्वेश्चन आप लोगों को आइसोहेलाइन के ऊपर आए तो ये आप लोगों को जो टेम्परेरी जो आप लोगों की इमेजिनरी लाइन होती है ये हमें सैलिनिटी या आपकी लवणता को दिखाती हैं। तो इसमें मैंने आप लोगों के सामने इसकी डेफिनेशन लिखी है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं कि आइसोहेलाइन मानचित्र पर एक काल्पनिक इमेजिनरी लाइन होती है जो समुद्र के सभी बिंदुओं को समान लवणता से जोड़ती है। व्याख्या अगर हम इसकी करें तो आइसो का अर्थ होता है समान, हेलाइन का मतलब होता है लवणता। ठीक है, मैप के ऊपर आप लोगों को कुछ इस तरह की लाइनें देखने को मिलती हैं, ये दिखाती हैं कि आपका समान लेवल में कहाँ कहाँ पे आप लोगों की लवणता है, सैलिनिटी है। ठीक है, इसमें और क्वेश्चन क्या आप लोगों को पूछे जाते हैं, मैप्स के ऊपर इमेजिनरी लाइन जो ड्रॉ की, की जाती हैं या काल्पनिक रेखाएं जो दर्शाई जाती हैं वो किस चीज को दर्शाती हैं या उन लाइंस को क्या कहा जाता है। कि ये क्वेश्चन आप लोगों को आ सकता है। तो आइसोहेलाइन जो कि समान बिंदु को, समान लवणता को दिखाती हैं। ठीक है, आइसो का मतलब होता है समान, हेलाइन का मतलब होता है लवणता। इस प्रकार आइसोहेलाइन जलीय तंत्र में समान लवणता वाले सभी बिंदुओं या समोच्च रेखाओं को जोड़ता है। जलीय तंत्र में सभी बिंदुओं या समोच्च रेखाओं को जोड़ने वाली लाइंस को क्या कहा जाता है, तो इसको काल्पनिक रेखा के रूप में हम आइसोहेलाइन के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये दो या तीन क्वेश्चन आप लोगों को बनेंगे आइसोहेलाइन पे। आइसोहेलाइन इमेजिनरी लाइन होती है कहाँ पे, मानचित्र पे, जो कि समान लवणता को जोड़ती हैं, समुद्र के सभी बिंदुओं को उसके समान लवणता के साथ जोड़ती हैं और सभी बिंदुओं या समोच्च रेखाओं को जोड़ने वाली समान लवणता वाली रेखाओं को हम आइसोहेलाइन के रूप में जानते हैं। सेकंड क्वेश्चन भी आपका एनवायरमेंटल साइंस का है। यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों का है कि अधिकांश दुर्गम क्षेत्रों में आपदाओं के समय लोगों को बचाने, भोजन, जल, कपड़े और दवाओं को वितरित करने के लिए यातायात का साधन बेहद उपयोगी है। देखो यहाँ पे आप लोगों को जैसे डायरेक्टली इन्होंने क्वेश्चन लिख दिया अधिकांश दुर्गम क्षेत्र, या यहाँ पे लिख दिया आप लोगों को आपदा। अब मान लीजिए यहाँ पे अधिकांश दुर्गम क्षेत्र कौन से हो सकते हैं? अधिकांश दुर्गम क्षेत्र वह क्षेत्र होते हैं या आपदा वाले क्षेत्र वह क्षेत्र होते हैं जहाँ पे मान लीजिए एकदम से कोई ना कोई आपदा आ गई हो। मान लो कहीं पे बाढ़ आ गई, दूसरा कहीं पे आग लग गई, या कहीं पे भूकंप आ गया, या किसी भी और तरह की आपदा कहीं पे आ जाती है, या कहीं पे अटैक हो गया, तो ये एक तरह की आपदा ही होती है। तो इसके लिए लोगों को, जितने भी वहाँ के लोग हैं उनको सुरक्षित लाना, उनको भोजन पहुंचाना, जल पहुंचाना, कपड़े एवं उनको दवाओं का वितरित करने के लिए यातायात का कौन सा साधन सबसे उपयोगी होता है? देखो रेल मार्ग ऑल ओवर तो इंडिया में नहीं है, ये गलत हो सकता है। आपदा जहाँ पे आई हो, हो सकता है वहां पे जो सड़क मार्ग है वो अवरुद्ध हो चुका है, ये भी गलत होगा आप लोगों का। जल मार्ग भी सब जगह नहीं है कि हर जगह आप नाव लेके हर जगह पहुंच जाओ। वायु मार्ग एक ऐसा मार्ग है, चाहे आपका अधिकांश दुर्गम क्षेत्र है, चाहे आप लोगों की आपदा है, वायु मार्ग के द्वारा आप हेलीकॉप्टर के द्वारा कहीं भी किसी भी जगह पे पहुंच सकते हैं। तो राइट आंसर इसका वायु मार्ग रहेगा। कारखाना विषय को पढ़ाने के लिए सबसे उपयोगी विधि क्या होगी? यहाँ पे ये कहा गया है, मान लीजिए आप लोगों को एक सब्जेक्ट है जिसमें आप लोगों को फैक्ट्री के ऊपर पढ़ाना है, तो अगर आपने फैक्ट्री के ऊपर कुछ समझना है तो उसके लिए सबसे उपयोगी विधि आप लोगों के लिए क्या होगी? कारखाना के बारे में अगर हम बात करें या फैक्ट्री के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि हम इसके ऊपर आप लोगों को कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं या एक सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, तो अगर हमें उसे आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाना है तो क्या हम आपके लिए एक जो एक्सपर्ट होगा उसको बुलाएं और आपको लेक्चर दिलाएं, या आपको कोई कहानी सुना दें कि एक तरह का ऐसा कारखाना था, वहां पे ऐसे ऐसे लोग रहते थे, वो ये चीजें बनाते थे, या किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना। देखो किसी भी चीज को अगर समझना हो तो उसकी सबसे पहले हमें बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि फैक्ट्री क्या होती है। फैक्ट्री क्या होती है इसका हमें तभी पता चलेगा अगर हमने फैक्ट्री को देखा होगा या उसको विजिट किया होगा। तो राइट आंसर इसका आप लोगों का थर्ड रहेगा, किसी भी औद्योगिक कारखाने की आप लोगों को यात्रा करवाई जाए, उस यात्रा करवाने पे आप लोगों को ये बताया जाए कि फैक्ट्री इस तरह से काम की करती है, इसमें इस तरह वर्कर काम करते हैं, इस शिफ्ट में काम करते हैं, यहाँ पे ये मशीनें काम करती हैं, ये इस तरह का प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती हैं, जो वेस्टेज होती है उसको ऐसे किया जाता है। तो उसके बाद जैसे ही आप ये चीज विजिट करते हो, जब आप लोगों के माइंड में ये चीजें आ जाती हैं कि हाँ ये वे वाला टॉपिक हमने पढ़ना है, इसमें इस, इस तरह से काम होता है, उसके बाद आप किसी भी तरह से किसी विशेषज्ञ या किसी एक्सपर्ट को बुलाइए, वो आपको एक समझाएगा कि आपने जो वहां पे वो वाली मशीन देखी थी वो इस तरह से काम करती है, या कोई कहानी सुना सकते हैं कि हमारे समय में ऐसा कुछ हुआ था तो हमने जब फैक्ट्रीज लाई थी तो ऐसे ऐसे चली थी, या इसके ऊपर आप लोगों को फिर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाई जा सकती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो इसमें राइट आंसर आप लोगों का रहेगा वो सी ऑप्शन रहेगा, तो सी ऑप्शन आप लोगों ने ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा मानचित्र कौशल का प्रकार नहीं है? आप लोगों ने एक मैप देखा होगा, उस मैप में आप लोग क्या-क्या चीजें देखते हैं। उस मैप में हमें दिशाओं का ज्ञान होता है, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ का, सही बात है। अक्षांश और देशांतर हमें देखने को मिलते हैं, ये भी सही है। बट हम किसी भी मैप को देख के ये नहीं पता लगा सकते कि इस एरिया में इतनी पॉपुलेशन होगी। तो राइट आंसर आप लोगों का ये होगा, बाकी सारे आपके ऑप्शन ठीक हैं। तो आप लोगों ने याद रखना है कि जो मानचित्र का एक कौशल प्रकार है उसमें दिशाओं का ज्ञान होता है, अक्षांश एवं देशांश का ज्ञान होता है, समय एवं दूरी का भी ज्ञान होता है, बट कभी भी हमें उसमें जनसंख्या का ज्ञान नहीं होता है। निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन सा सामाजिक विज्ञान के शिक्षण का लक्ष्य नहीं है? सामाजिक विज्ञान में हमें किन किन चीजों का पता चलता है अगर हम उसकी शिक्षा प्राप्त करते हैं तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हमारा होता है, सही बात है। सामाजिक कौशल का भी हमारा विकास होता है अगर हम सामाजिक विज्ञान को पढ़ते हैं। मानव मूल्यों का भी विकास होता है, पर कभी भी हमारे धार्मिक मूल्यों का विकास नहीं होता है। सामाजिक विज्ञान को पढ़ते हुए हम स्पेशल किसी एक सब्जेक्ट में एक धार्म धार्मिक अवस्था को नहीं पढ़ते हैं, हमारे धार्मिक मूल्यों का किसी तरह से इसका कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, राइट आंसर सी आएगा, बिल्कुल सही है। ललित विस्तार नामक ग्रंथ बौद्ध धर्म की किस शाखा से संबंधित है? ये भी क्वेश्चन आप लोगों का इंपॉर्टेंट है। ये सब चीजें हम लोगों ने अपने एग्जाम में पढ़, जो मैंने आप लोगों को कोर्स प्रोवाइड करवाया है उसमें मैंने आप लोगों को सब चीजों के बारे में बताया है कि ये सारी चीजें आप लोगों की क्या होती हैं। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों को ललित विस्तार के ऊपर पूछा गया है, बौद्ध धर्म से ये रिलेटेड है आप लोगों का, तो इसको समझिए आप लोग पहले कि क्या होता है ललित। तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि जो ललित विस्तार नामक ग्रंथ है हमारा, ये बौद्ध धर्म की कौन सी शाखा से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। ठीक है, महायान शाखा से संबंधित है। आप लोगों को पता है बौद्ध धर्म में दो शाखाएं हैं, एक हीनयान है और एक महायान है। ये कब बनी थी शाखाएं? लगभग फर्स्ट सेंचुरी में या 78 एडी में इसको बनाया गया था। फिर आपसे पूछा जाएगा हीनयान और महायान दो संघों में या दो शाखाओं में बौद्ध धर्म कब फैला था? तो ये लगभग फोर्थ जो आप लोगों की बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी उसमें फैला था। कहाँ पे ये आप लोगों का आयोजित किया गया था? तो कुंडलवन कश्मीर में किया गया था। कहाँ पे? कुंडलवन कश्मीर, आप लोगों ने याद रखना। किसने करवाया था इसको? तो वो भी आप लोगों को पता है, कनिष्क कुषाण वंश के एक महान शासक थे। अभी इन्होंने, हम लोगों ने इनके ऊपर डिटेल में पढ़ा था। फिर आप लोगों से पूछा जा सकता है ये जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी इसमें चेयरमैन और वाइस चेयरमैन कौन से थे? तो आपने याद रखना है जिनका नाम था बसुमित्र, वो चेयरमैन थे और वाइस चेयरमैन आप लोगों के अश्वघोष थे। ठीक है, हीनयान और महायान में क्या डिफरेंस है इसके बारे में समझेंगे। हीनयान वाले जो है वो मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते हैं, ये मूर्ति पूजा में विश्वास अपने समझते हैं। ये बुद्ध को एक महापुरुष समझते हैं और ये बुद्ध को एक देवता समझते हैं। बुद्ध की शिक्षाओं में ये विश्वास करते हैं और इनका मानना है कि बुद्ध की शिक्षाओं को आप अडॉप्ट कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, ठीक है। फिर आप लोगों के सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि इनका सिंबल क्या था, तो आपने याद रखना है हीनयान का सिंबल था मंकी और जो आप लोगों के महायान थे इनका सिंबल था कैट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो ललित विस्तार महायान से संबंधित है, इसको याद रखना। 78 एडी में हीनयान और महायान में आप लोगों का जो बौद्ध धर्म था वो बंटा था। कुंडलवन कश्मीर, वहां के जो महान शासक थे कनिष्क कुषाण वंश के, उन्होंने इसको ऑर्गेनाइज करवाया था। सूत पिटक के निम्नांकित किस निकाय में जातक कथाएं हमें देखने को मिलती हैं? तो सूत पिटक में हमें याद रखना आप लोगों ने जो खुदक निकाय है, खुदक निकाय में हमें जातक कथाएं मिलती हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट आप लोगों का रहेगा जो सूत पिटक है। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सूत पिटक में हमें किस चीज का ज्ञान प्राप्त होता है। सूत पिटक में हमें टीचिंग ऑफ बुद्धा, बुद्ध के उपदेश मिलते हैं, ध्यान रखें इसको, टीचिंग ऑफ बुद्धा। और इसके जो सूत पिटक था इसको किसने लिखा था? आनंद ने लिखा था। मैंने आपको बताया था बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध के दो फेवरेट शिष्य थे, डिसाइपल थे, इनमें से एक का नाम था आनंद और एक का नाम था रूपाली। रूपाली ने लिखी थी आप लोगों की विनय पिटक, विनय पिटक लिखी गई थी रूपाली के द्वारा। विनय पिटक में क्या था? विनय पिटक में आप लोगों ने याद रखना है भिक्षुओं के नियम थे, जिसमें हमारे रूल्स मिलते हैं ऑफ बुद्धिस्ट यूनियन, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने। उपाली के द्वारा इसको लिखा गया था, उपाली और ये आनंद, ठीक है। इसमें बुद्ध की शिक्षाएं मिलती हैं। इसमें बौद्ध धर्म को अगर आप फॉलो करते हैं तो बुद्धिस्ट यूनियन, बौद्ध संघ की शिक्षाएं यहाँ से हमें मिलती हैं, उनके नियमों का प्राप्त होता है हमें। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा ये है, कुछ किस उपनिषद में नचिकेता की कथा पाई जाती है? तो यहाँ पे भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि किस उपनिषद में हमें नचिकेता की कथा पाई जाती है। तो नचिकेता की कथा कठ उपनिषद में पाई जाती है, ठीक है। तो याद रखें मुख्य उपनिषद कितने हैं? मुख्य उपनिषद हमारे तीन हैं, जिसमें मांडको उपनिषद है, एक मुंडको उपनिषद है और एक आप लोगों का है प्रश्नोपनिषद। मुंडको उपनिषद में आपने याद रखना है जो सत्यमेव जयते शब्द है हमारा, सत्यमेव जयते, वो मुंडको उपनिषद में से लिया गया है, सत्यमेव जयते। फिर आप लोगों ने याद रखना है वेदांत। वेदांत क्या होते हैं? वेदांत का मतलब, सॉरी, आप लोगों ने उपनिषद, जैसे मैंने पहले इसी को समझिए आप लोग, उपनिषद, उपनिषद में जो उप का मतलब होता है और आप लोगों का जो निषद का मतलब होता है, ये क्या होता है? उप का मतलब होता है समीप और निषद का मतलब होता है आप लोगों का बैठना। ऐसी शिक्षा जिसमें शिष्य गुरु के समीप बैठकर उनकी शिक्षाओं को ग्रहण करते हैं, उनको उपनिषद कहा जाता है। उपनिषद को वेदांत भी कहते हैं। वेदांत के ऊपर अगर क्वेश्चन आ जाए, वेदांत की संख्या कितनी है? 108 वेदांत की संख्या है। और मुख्य रूप से आप लोगों ने याद रखना है, इसमें जो 12 उपनिषद हैं वो प्रमाणित हैं। मुख्य उपनिषद मैंने आपसे कहा तीन ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों को, जहां से क्वेश्चन आप लोगों को आते हैं, ठीक है, ये याद रखें। निम्नांकित किस राजा द्वारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? ऐसे कौन से राजा थे जिनके द्वारा विक्रमशिला जो आप लोगों की विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी है, उनके बारे में पता चला था? तो धर्मपाल का आप लोगों ने याद रखना है, धर्मपाल के द्वारा ही स्थापना करवाई गई थी विक्रमशिला विश्वविद्यालय की। कहाँ पे है ये अभी? ये भागलपुर में है। भागलपुर याद रखें आप लोग, भागलपुर, ये क्वेश्चन आता है। इसके अलावा आप लोगों ने याद रखना है सोमपुरी जो आपका स्थान है, सोमपुरी, वहां पे इन्होंने बिहार की भी स्थापना करवाई थी। ये तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर फिर भी आप लोगों ने ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। धर्मपाल के द्वारा किसी यूनिवर्सिटी की स्थापना करवाई गई थी। पाल वंश का शासक था ये, विक्रमशिला, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की इसने स्थापना करवाई थी। निम्न में से कौन सा नगर संत रामानंद का जन्म स्थान है? तो इनमें से कौन सा नगर जो है वो संत रामानंद का स्थान है? प्रयाग। तो संत रामानंद का जो स्थान, जन्म स्थान है वो प्रयाग का है। आगे सबसे इंपॉर्टेंट सल्तनत काल के क्वेश्चन आते हैं। सल्तनत काल में कौन सा ऐसा विभाग था जिसमें धार्मिक मामले, पवित्र संस्थाएं, योग्य विद्वानों, धर्म पुरायण या पुरुषों को वृत्ति प्रदान करने का कार्य किया जाता था? तो ये था आप लोगों का दीवाने रिसालत। तो आपने याद रखना है जो दीवाने रिसालत थी आप लोगों की, ये धार्मिक कार्य जितने भी आप लोगों के थे वो विदेश मंत्रालय को संभालते थे। सल्तनत काल में दीवाने रिसालत को धार्मिक मामलों से संबंधित और वित्तीय या सॉरी विदेश मामलों से संबंधित माना गया है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। इसके अलावा कुछ एक और नाम है, जैसे दीवाने बंदागान है। दीवाने बंदागान दास विभाग को कहा जाता था, फिरोज शाह तुगलक के समय का है। दीवाने मुस्तखराज बकाया विभाग था जो आप लोगों का अलाउद्दीन खिलजी। दीवाने बजरात ये राजस्व एवं वित्त विभाग था आप लोगों का, मुगल साम्राज्य का है। दीवाने कजा आप लोगों का न्याय विभाग है, ये भी मुगल साम्राज्य का है, ठीक है। जैसे दीवाने कजा मैंने पीछे आप लोगों को लिखे होंगे यहाँ पे, एक सेकेंड, जैसे यहाँ पे लिखा है दीवाने कजा, दीवाने कजा जो आप लोगों का है ये न्याय विभाग का है, लॉ डिपार्टमेंट जो आप लोगों का होता है उससे रिलेटेड है आप लोगों का। दीवाने ईशा जो है वो शाही सचिवालय से रिलेटेड है। दीवाने विजारत आप लोगों को बता दिया गया है, दीवाने विजारत भी अगर आप लोगों ने याद रखना है तो ये राजस्व एवं वित्त विभाग का डिपार्टमेंट होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछे जा सकते हैं, इनको ध्यान रखना आप लोगों ने, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
निम्नांकित किस वर्ष में अकबर ने दह साला राजस्व व्यवस्था को लागू किया था? तो आपने याद रखना है 1580 बीसी। जब मैं आप लोगों को अकबर के बारे में पढ़ाऊंगा तो वहां पे हम दह साला राजस्व के बारे में भी बात करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसकी डेट ही पूछी जाती है, ये ध्यान रखना। निम्नांकित में किस मुगल बादशाह को बीणा वादन से में प्रवीण था? कौन सा ऐसा मुगल बादशाह था जो कि बीणा वादन अच्छी करता था, बीणा बहुत अच्छे तरीके से बजाता था? तो आप लोगों ने याद रखना है, इसमें राइट आंसर आप लोगों का औरंगजेब आएगा। तो इसको बीणा वादक भी कहा है, जो मेरे ओल्ड स्टूडेंट होंगे आप लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में। बीणा वादन का सम्राट या मुगल बादशाह किसे कहा गया है? औरंगजेब को कहा गया है। राइट आंसर है आप लोगों का। निम्नांकित में किस शासक ने हैदराबाद में चार मीनार बनवाई थी? तो कौन से ऐसे शासक थे जिन्होंने चार मीनार बनवाई थी? कहाँ पे? हैदराबाद में। मोहम्मद कुली कुतुब शाह। मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा हैदराबाद में चार मीनार बनाई गई थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट आप लोगों के सोशल साइंस के एमसीक्यूज थे। तो आप लोगों में किस स्टूडेंट में किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए regarding your exam any courses, तो प्लीज मुझे व्हाट्सएप कीजिए। Thank you so much.